हेलो एवरीवन, welcome, स्वागत है आप सभी का Chhattisgarh BSc nursing entrance exam 2024 के लिए क्लासेस शुरू हो चुकी है। अगर आप अलग-अलग प्रकार के नर्सिंग एप्टीट्यूड, फिजिक्स, बायोलॉजी के डिफरेंट क्लासेस देखना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, क्योंकि जो मैंने बताया है सभी को डिटेल में पूरा अच्छे से बताया हूँ, कोई भी क्वेश्चन यहाँ से नहीं छूटने वाला है। तो ध्यान रखिए सभी लोग तैयारी में लग जाइए, क्योंकि देखिए एग्ज़ाम की यहाँ पर डेट दे सकते हैं कब तक एग्ज़ाम है। तो यहाँ पर देखिए एग्ज़ाम के लिए यहाँ पर जारी कर दिया गया है कि यहाँ पर तेरह छः मतलब तेरह जून तक जो है, पिछली बार कितना हुआ था, तो पिछली बार अठारह जून को हुआ था, ठीक है, अठारह जून को हुआ था। और उसका पेपर अगर सॉल्व नहीं किए हैं या नहीं देखे हैं तो बिल्कुल उसको देख लीजिए, क्योंकि वहाँ पर मैंने पूरा बड़ा क्लासेस लिया है आप सबके लिए और पूरा डिटेल में बताया हूँ सभी को। तो आपको देखना चाहिए, उसको बार बार देखना चाहिए, क्योंकि आपको ये आइडिया होगा कि आखिर सवाल कहाँ से पूछा गया है। तो आपके पास समय नहीं है, क्योंकि देखिए अभी हमारा मार्च जो चल रहा है ये अभी ख़त्म हो जाएगा दस पंद्रह दिन में, ठीक है। उसके बाद आपका जो है मार्च, अप्रैल, मई, दो महीना बचा है, क्योंकि जून में आपका जो है एग्ज़ाम हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दो महीने में आप बचा है, तैयारी में लग जाइए सभी लोग एंड क्लासेस को रेगुलर फॉलो कीजिए, क्योंकि यहाँ पर डेली अपलोडेड हो रहा है क्लास आप सबके लिए एंड डेली फॉलो करते रहिए क्लासेस को। और साथ ही इसका प्लेलिस्ट में ज़रूर आप जाइए, प्लेलिस्ट में आपको शुरू से वीडियो मिल जाएगा, जो भी क्लासेस अपलोड है आपको जो है डेली क्लासेस मिलता है। और साथ ही शुरू से जो अपलोड हो रहा है, जो कि सबसे महत्वपूर्ण क्लास है, आपको ज़रूर विजिट करना चाहिए, ज़रूर देखना चाहिए। तो यहाँ पर देख लीजिए फिजिक्स का ऑलरेडी क्लासेस अभी बना है एक ठे, एंड इसके बाद डेली क्लासेस बन रहा है। तो आप लोग सभी से यहाँ पर रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग अच्छे से तैयारी कीजिए एंड आपके पास बहुत कम समय है, ठीक है। इग्नोर मत करो, सभी चीज़ों को देखते जाओ, समझते जाओ, क्योंकि यहाँ पर मैं पिछली क्लासेस में सॉल्व किया हूँ, पिछले ईयर का भी सॉल्व किया हूँ, तो सबको मैं समअप करके बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर आपको जो है सभी क्लासेस को फॉलो करिए। नर्सिंग एप्टीट्यूड के लिए आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। नर्सिंग एप्टीट्यूड का मैं ऑलरेडी बहुत सारा आपको डी-, डिटेल में और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया हूँ, क्योंकि वहाँ से हमेशा क्वेश्चन बनते हैं, तो उससे ज़रूर आप फॉलो कीजिए, ठीक है। अगर आप बीएससी नर्सिंग का फॉर्म नहीं भरे होंगे तो आप पहले अपने व्यापम जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन व्यापम में आपको लॉगिन होना है और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करके आप उसमें लॉगिन करना है। सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर और जो पासवर्ड बनाए होंगे उसका पासवर्ड डाल के आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं। इसका ऑलरेडी भी वीडियो बना हुआ है किस प्रकार से आपको आवेदन करना है, देख सकते हैं यहाँ पर। और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट, अभी जो कई लोग कंफ्यूज हैं सिलेबस के बारे में, तो यहाँ पर देखिए सिलेबस दिया हुआ है। सिलेबस का आपको जो है प्रिंट आउट निकाल लेना है। सिलेबस का प्रिंट आउट निकाल लेंगे, अच्छे से समझ में आएगा। और मैं सिलेबस के अकॉर्डिंग कैसे कैसे क्लास बनाया हूँ वह भी आपको देखने को मिलेगा।
तो यहाँ पर देखिए कि नर्सिंग एप्टीट्यूड का मैं पूरा सिलेबस जो है यहाँ पर आपका जो है क्लासेस बना चुका हूँ। तो नर्सिंग एप्टीट्यूड का ऑलरेडी आप वीडियो देख लीजिए, क्योंकि वो जो है क्लासेस बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको कहीं नहीं मिलेगा आपको उतना डिटेल में। इसलिए आपसे फिर रिक्वेस्ट है कि आप एक बार ज़रूर देखिए, आपको समझ में आएगा सारी चीज़ें किस प्रकार से नर्सिंग एप्टीट्यूड में सवाल बनते हैं। ठीक है, तो ज़रूर देखिएगा and daily regular class follow करते रहिए सभी लोग, क्योंकि नर्सिंग एप्टीट्यूड और कई लोग इंग्लिश को भी इग्नोर करते हैं। तो इंग्लिश सभी में ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन आने वाले हैं, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन रहेंगे सभी के लिए। यहाँ पर पाँच सब्जेक्ट है जिसमें यहाँ पर देख सकते हैं नर्सिंग एप्टीट्यूड है और यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी है। बायोलॉजी में भी दो पार्ट हैं, बोटनी, जूलॉजी दोनों में से आएगा क्वेश्चन। ठीक है, दस दस क्वेश्चन पूछ जाएंगे। एंड उसके बाद इंग्लिश, इंग्लिश में आपका जो है क्वेश्चन बनेगा। सबसे आपको जो है बेहतर तरीके से समझ कब आएगा, जब आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखेंगे। मेरा प्रीवियस ईयर का वीडियो जो है आपको मिल जाएगा, थोड़ा लॉन्ग वीडियो है क्योंकि मैं उसमें डिटेल करके बताया हूँ कि आखिर सवाल कहाँ से लिया गया है और किस प्रकार से बना है सवाल, तो इसलिए वो क्लास थोड़ा बड़ा है और आपको अच्छे से उतना समझना चाहिए, तभी आप जाकर ये पकड़ पाएंगे कि क्लास आखिर क्वेश्चन कहाँ से आया है। ठीक है, तो ये चीज़ें जानना पड़ेगा आपको किस प्रकार से और कहाँ से क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ये आपको समझना पड़ेगा, तब जाके आप सिलेबस के सभी टॉपिक को कवर कर पाएंगे। देखिए यहाँ पर जितने भी सिलेबस दिए हैं फिजिक्स में, ज़रूरी नहीं है कि ये सारा चीज़ एक एक पॉइंट हमें पढ़ना पड़ेगा। इसमें से कुछ ऐसे पॉइंट हैं जो हमेशा पूछे जाते हैं और उसको मैं डिटेल करता हूँ हमेशा के लिए। ठीक है, इसमें से कुछ पॉइंट जो हैं ऐसे जो हमेशा पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार के सवाल हमेशा बनते हैं और इसमें से आप पूरा कवर करते जाएंगे तो आपको छः महीना भी कम पड़ जाएगा। इसलिए यहाँ पर थोड़ा स्मार्ट स्टडी कीजिए आप लोग और चीज़ों को आप समझने का प्रयास कीजिए। ठीक है, तो ये कब समझ आएगा, जब आप प्रीवियस ईयर का देखेंगे तब आएगा। ठीक है, तो प्रीवियस ईयर का जरूर विजिट कीजिए। और यहाँ पर इस सिलेबस देख के आपको नहीं घबराना है, क्योंकि इसमें से सभी चीज़ें आपको जो है इम्पोर्टेंट नहीं है, मतलब सभी चीज़ें यहाँ पर नहीं पूछा जाएगा। कुछ कुछ ऐसे पॉइंट जो हैं जो आपको इग्नोर करना पड़ेगा और बहुत कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो आपको एकदम बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इस चीज़ का आप दिमाग लाइए, ये दिमाग आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख के ही पता चलेगा। और बाकी मैं क्लासेस आपको जो है अपने अकॉर्डिंग क्लास लाता हूँ आप सबके लिए, जो जो सवाल इंपॉर्टेंट रहता है तो उसे भी ज़रूर देखिएगा, इसमें लैंग्वेज मैटर नहीं करता है। तो यहाँ पर देखिए कि इस प्रकार के आपको जो है क्वेश्चन यहाँ, मतलब यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से आपको यहाँ पर हमेशा पूछा जाता है क्वेश्चन। ठीक है, तो यहाँ में से आपको जो है पासिंग मार्क्स लाना ज़रूरी है, मतलब पास भी होना ज़रूरी है, तभी आप काउंसलिंग करवा पाएंगे, नहीं तो आप काउंसलिंग से बाहर हो जाएंगे। क्योंकि इसमें एक क्राइटेरिया बांटा गया है, मतलब एक लिमिट है, एक मतलब एक लेवल है, उस लेवल का आपको पार करना होगा तभी आप काउंसलिंग कर पाएंगे। यहाँ पर नीचे देख सकते हैं, मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया है कि एक लिमिट नंबर रखा गया है कि उतना में आपको जो है जनरल हो या फिर S T S C O B C हैं, उतना पास होना अनिवार्य है, उतना नंबर लाना ज़रूरी है, तभी आप काउंसलिंग करेंगे ना, तो फिर काउंसलिंग करेंगे ही, कोई मतलब नहीं रहेगा पढ़ने का भी, तैयारी करने का भी। तो पढ़ रहे हो एटलीस्ट अपने, अगर आप चाहते हो कि गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल सकता है तो प्राइवेट कॉलेज मिले, एसटी हैं तो कुछ बहुत स्कॉलरशिप से हेल्प हो जाता है। लेकिन अगर आप उतना नंबर नहीं लाओगे जितना इसमें लिमिट रखा गया है तो आप काउंसलिंग ही नहीं कर पाओगे ना, इसलिए ध्यान रखना है आपको। सबसे पहले चीज़ों को समझना है एंड जितना टारगेट दिया गया है उतना नंबर लाना ज़रूरी है। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है कि जैसे मेरिट सूची में आने के लिए आपको जो है यहाँ पर दिया है, क्या दिया है तो देखिए 20% आपको जो है ज़रूरी है। साथ ही आरक्षित श्रेणी जो अनुसूचित जाति हैं, यहाँ पर देखिए अनुसूचित आरक्षित श्रेणी है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति मतलब अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 15 अंक लाना अनिवार्य है। तो 15 एटलीस्ट आपको लाना पड़ेगा, तब जाके आप काउंसलिंग में भाग ले पाएंगे, ना तो डायरेक्ट आप बाहर हो जाएंगे मेरिट लिस्ट से, यहाँ पर मतलब काउंसलिंग से। तो यहाँ पर समझ गए, ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है और इस प्रकार ध्यान में रखते हुए तैयारी करना है आपको, ठीक है। तो सभी चीज़ों के पॉइंट को समझिए, इग्नोर मत कीजिए, आप लोग स्टडी कीजिए लगातार। बाकी आगे जो है यहाँ पर गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज की जो सीट होती है, किस प्रकार से सीट बढ़ता है, इसके बारे में दिया गया है। तो इसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ सभी लोग के लिए, इस बार भी बना दूंगा। सबसे पहले हम क्लासेस पर फोकस करते हैं, कौन-कौन से क्लासेस में से टॉपिक इंपॉर्टेंट है हम उसको पढ़ेंगे जल्दी से जल्दी, ठीक है। तो इसका वीडियो आप, आप बाद में देख लीजिएगा या फिर प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, उसी टाइप से नियम पूरा सेम टू सेम है, या फिर इसका PDF को भी आप पढ़ सकते हो इसके बारे में। तो यहाँ पर आप समझ में आ गया होगा सभी चीज़ें, किसी पर क्वेरी होगा तो ज़रूर पूछिएगा। अभी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।